तो आज हम लोग बात करेंगे कोविड एंटीबॉडी टेस्ट रिपोर्ट के बारे में, तो क्या होता है और क्यों कराया जाता है। तो बेसिकली जो कोविड एंटीबॉडी टेस्ट होता है वो पास्ट में हुए इन्फेक्शन के बारे में पता लगाने के लिए किया जाता है कि हमारे अंदर कोरोना वायरस के अगेंस्ट जो एंटीबॉडी बना हुआ है या नहीं बना हुआ है, तो इससे ये पता चलता है कि पास्ट में इन्फेक्शन हुआ था या नहीं हुआ था। तो ये जो टेस्ट होता है ये करंट इन्फेक्शन के बारे में नहीं बताता है, इसके लिए आरटीपीसीआर और रैपिड एंटीजन टेस्ट होता है। और ये टेस्ट जो है वो इक्कीस दिन बाद कराया जाता है, यानी कि इन्फेक्शन के इक्कीस दिन बाद या सिम्टम्स आने के इक्कीस दिन बाद या किसी कोविड पेशेंट के संपर्क में आने के इक्कीस दिन बाद या तो फिर पॉजिटिव आने के इक्कीस दिन बाद टेस्ट कराया जाता है। ये ब्लड सैंपल से होता है टेस्ट और इसके लिए जो किसी भी डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन की ज़रूरत नहीं पड़ती है। दिन में कभी भी कोई भी व्यक्ति ये स्वेच्छा से टेस्ट करवा सकता है। और इसका जो है फॉर्म फोर्टी फाइव भरना तो एक सर्वे फॉर्म होता है, रिपोर्ट आपको सेम डे मिल जाएगा। एंटीबॉडी टेस्ट जो है वो आपको टोटल एंटीबॉडी टेस्ट छः सौ से आठ सौ में हो जाएगा। आईजीजी एंटीबॉडी टेस्ट जो है हज़ार से बारह सौ रुपये में हो जाएगा। और जो अलग अलग लैब होता है उसका नॉर्मल वैल्यू जो है वो अलग अलग होता है, क्योंकि अलग अलग लैब जो होता है वो अलग अलग मेथड से टेस्ट करते हैं, तो अलग अलग मेथड का अलग अलग नॉर्मल वैल्यू होता है, लेकिन सबका मतलब सेम ही होता है और सारे सेम ही पर्पज़ से किया जाता है। तो जो अलग अलग लैब में अलग अलग मेथड होता है, तो एक मेथड होता है C M I A method, एक होता है C L I A method, एक होता है एलाइजा मेथड। तो अलग अलग लैब में अलग अलग टेक्निक से यह टेस्ट होता है। ज़्यादातर लेबोरेटरी में जो है वो ये टेस्ट होता है। तो अब नॉर्मल वैल्यू कितना होता है, यदि आपने एंटीबॉडी टेस्ट कराया, आईजीजी एंटीबॉडी टेस्ट कराया, और यदि आपका जिस लेबोरेटरी से आपने टेस्ट कराया वो लेबोरेटरी यदि C M I A method से टेस्ट किया हुआ है, आप अपने रिपोर्ट में देखिए, यदि आपके रिपोर्ट में IgG antibody C M I A technique लिखा हुआ है तो उसका जो नॉर्मल वैल्यू होता है वन पॉइंट फोर जीरो, यानी कि वन पॉइंट फोर जीरो से कम यदि वैल्यू आएगा तो नेगेटिव है। नेगेटिव का मतलब होता है कि आपके अंदर एंटीबॉडी डेवलप नहीं हुआ, यदि आपके अंदर एंटीबॉडी डेवलप नहीं हुआ यानी कि नहीं बना है आपके अंदर एंटीबॉडी। पॉजिटिव का मतलब होता है कि उस वायरस का एंटीबॉडी आपके अंदर है, तो यदि वन पॉइंट फोर जीरो से ज़्यादा है तो पॉजिटिव होगा, यानी कि पॉजिटिव का मतलब एंटीबॉडी बना हुआ है। और यदि IgG antibody C L I method से किया हुआ है तो उसका जो निगेटिव रिपोर्ट है वो बारह से कम है तो नेगेटिव होगा, यानी कि बारह से कम है तो आपके अंदर एंटीबॉडी नहीं बना हुआ है। और यदि पॉजिटिव है इसका मतलब जो आपके अंदर एंटीबॉडी बना हुआ है, यदि बारह से ज़्यादा है वैल्यू तो आपके रिपोर्ट में। और जो टोटल एंटीबॉडी होता है जो आईजीएम और आईजीजी दोनों मिला के करते हैं वो सी एल आई मेथड से ज़्यादातर लेबोरेटरी में करता है। तो यदि एक से कम है वैल्यू तो इसका मतलब नेगेटिव है। नेगेटिव का मतलब हुआ कि आपके अंदर एंटीबॉडी डेवलप नहीं हुआ है, और पॉजिटिव का मतलब एंटीबॉडी है तो इसका मतलब आपको पास्ट में इन्फेक्शन हुआ था। तो ये मतलब हुआ कि यदि आपका रिपोर्ट नेगेटिव है तो इसका मतलब आपको इन्फेक्शन नहीं हुआ था, या आपके अंदर एंटीबॉडी नहीं बना, या आपने अर्ली टेस्ट करवा लिया, या फिर आपके अंदर एंटीबॉडी बना ही नहीं, आपको इन्फेक्शन हुआ ही नहीं था। पॉजिटिव का मतलब हुआ कि आपके अंदर एंटीबॉडी बन चुका है, आप पहले पोस्ट पास्ट में इन्फेक्शन हो चुका है आपको। तो ये था हमारा। बाकी यदि ये समझना है कि एंटीबॉडी टेस्ट क्या होता है, कब कराया जाता है, डिटेल में समझना है तो वो दूसरा वीडियो है, उसमें मैं समझाया हूँ, तो वो आप लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देख सकते हैं। बाकी यदि आपको समझना है कि आरटीपीसीआर और रैपिड एंटीजन टेस्ट क्या होता है, कौन सा टेस्ट बेहतर होता है, पल्स ऑक्सीमीटर कैसे यूज करना है और कैसे ऑक्सीजन लेवल चेक करना है, कितना होना चाहिए, तो वो सब सारे लिंक डिस्क्रिप्शन में आप जाकर देख सकते हैं हमारे दूसरे वीडियो पर। धन्यवाद।